शुक्रवार को केबिसी का कर्मवीव स्पेशल शो है और इसमें एक ऐसी महिला आने वाली है जिनकी कहानी सुनकर आप लोग भी हैरान हो जाएंगे कि उन्होंने अपने जीवन में कितने संगश किये हैं और कितनी कठनाईयां धेली हैं केबिसी के कर्मवीव स्पेशल में जो महिला आने वाली है उनका नाम है सुनीता कृष्णन जो महिलाओं के हक की लड़ाई लड़ रही हैं सुनीता एक समाज से विका हैं जो महिलाओं के खिलाब गलत बोलने वालों का मुह अच्छी तरह से बंद कर ना जानती हैं सुनीता कर्मवीर स्पेशल में आने वाली है और इसका एक प्रोमो रिपीज हुआ है प्रोमो में सुनीता अपने जीवन की कहानी अमिताप को सुनाती हुई नजर आ रही हैं सुनीता ने अमिताप को बताया कि जब वो 15 साल की थी तब 8 लोगों ने उनके साथ रेप किया य प्रजवला की और सहसंस्था पगभी है यह गहर सरकारी संगठन है जो योन उत्पीडन वाले पीडितों को समाज में बचाते हैं पुनरवास कराते हैं और पुनरगठन करते हैं कृष्ण मानव तसकरी और सामाजिक नीती के शेत्र में काम करती हैं उनकी संस्था प्रजव से महिलाओं और बच्चों के लिए सुरक शात्म को पुनरवास सेवाएं दे सकें उन्हें 2016 में भारत के चौथे उच्चतम नागरिक पृसकार पदमश्री से भी नवासा गया है समाज के लिए काम करने का होसला सुनीता में बच्पन से ही आ गया था जब उन्होंने आट सा में वो सामाजिक कामों में काफी रम चुकी थी उन्हें का सहनी घटना का सामना करना पड़ा 15 साल के उम्र में आट लोगों ने उनके साथ बलातकार किया लेकिन इसके बाद भी सुनीता ने हार नहीं मानी और वो आज भी सामाजिक हितों के काम कर रही है और खासकर महिलाओ उसे जुड़े हुए काम वो कर रही है कृष्णन ने भूटान और बंगलोर के स्कूलों में शिक्षा प्राप्त की है और बंगलोर में सेंट जोसफ कॉलेज से परियावरन विज्ञान में स्तनातक किया है और उन्होंने मंगलोर से MSW चिकितसा और मनुरोग की शिक्षा प सीखने को भी मिलेगा